नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। 19 तारीख से लेकर 25 तारीख के मध्य ये सात दिन आपके लिए किस प्रकार के होंगे, आइए हम आपको बताते हैं। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। 19 तारीख से लेकर 25 तारीख तक के बीच का साप्ताहिक राशिफल क्या कहता है आपकी राशि के लिए, वीडियो में हम उपाय भी बताएंगे, एक एक दिन का हाल बताएंगे, विस्तार से आपको समझाएंगे, सरल भाषा में बताएंगे ताकि आप समझ सकें और जो अच्छा है उसको भी जान लें, जो बुरा है उसको भी जान लें। आइए शुभारंभ करते हैं साप्ताहिक राशिफल का आपकी राशि से। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन के बटन को दबाइएगा, Facebook और Instagram पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। आइए आपकी राशि का हाल आपके सामने रखते हैं। कन्या राशि, सप्ताह की शुरुआत में आपके नाम में प्रसिद्धि और बढ़ोतरी का शब्द जुड़ जाएगा। बहुत ही प्रबल, बहुत ही शानदार योग है। आपके पद और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, आपके अधिकारों में वृद्धि होगी। अचानक से आपकी पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी। परिवार के सदस्यों से आप जुड़कर काम करेंगे, परिवार में खुशियां आएंगी। सप्ताह के मध्य भाग में आपको विशेष रूप से पिता, सीनियर, वरिष्ठ जनों से, दादा से, दादी से, उच्च अधिकारियों से सहयोग मिलेगा। आपके व्यापार में वृद्धि होगी, नौकरी पेशा जिंदगी में वृद्धि होगी, परिवार में खुशखबरियां छाई रहेंगी। इसके अलावा आपको उच्च वर्ग की महिलाओं से, विपरीत लिंग से भी अच्छा समर्थन प्राप्त होगा। घर से जो वाली महिलाएं, माता हो, चाहे आपकी बहन हो, चाहे आपकी पत्नी हो, या कोई भी जो स्त्रियां घर पे हैं या ऑफिस में आपकी जो सीनियर या जूनियर अधिकारी हैं, जो महिला हैं, उनसे आपको सहयोग मिलेगा। शारीरिक रूप से मजबूत होंगे, मानसिक रूप से मजबूत होंगे, आय में बढ़ोतरी होगी, भाई बहनों से अच्छे रिश्ते होंगे, रिश्तेदारों से दुआ सलाम अच्छी होगी। बढ़िया वक्त है कन्या राशि वालों का। 19 September की बात करें तो आपकी कार्य स्थिति में सुधार होगा, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा। आपको ऐसे महत्वपूर्ण लोगों का साथ और सहयोग मिलेगा जो आपकी कार्य स्थिति को सुधार सकते हैं, जो आपकी गलतियों को सुधार कर आपको तरक्की का रास्ता दिखाएंगे। आपकी माताजी के स्वास्थ्य का समुचित ध्यान रखिएगा। विद्यार्थी अध्ययन कार्य में एकाग्रचित होंगे। आप अपने जीवन साथी के नाम पर संपत्ति पा सकते हैं। जीवन साथी की तरक्की से आप खुश रहेंगे, आप अपने कार्यों में व्यस्त रहेंगे, रोमांटिक मूड रहेगा। जीवन साथी के साथ आप आनंद के पल बिताएंगे, पति पत्नी एक दूसरे के करीब आएंगे। 20 September की बात की जाए तो सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है। निश्चित रूप से आपको समाज में मान सम्मान मिलेगा। आप जहां जाएंगे वहां पर अच्छी आपको बैठक मिलेगी, जिसके साथ बैठेंगे वहां पर ज्ञान की बातें होंगी। सोशल मीडिया, टीवी से ज्ञान प्राप्त करेंगे, जानकारियां प्राप्त करेंगे। व्यापारियों को आज निश्चित रूप से अनेक लाभ होगा। शेयर मार्केट, सट्टेबाजी में निवेश कर सकते हैं। आप आत्मनिर्भर होंगे, हर काम आपके मन मुताबिक होता चला जाएगा। सफलता धीमी गति से नहीं, तेज गति से आपको मिलेगी। हर निर्णय सोच समझ कर लेंगे तो और भी बेहतर रहेगा। वक्त आपके पक्ष में है। 21 September की बात करेंगे तो आपका खर्चा बढ़ सकता है, लेकिन ये खर्चा उस जगह पर होगा जहां से आमदनी होगी, आपकी आय बढ़ेगी, व्यापार बढ़ेगा, प्रेम संबंध में निश्चित रूप से सुधार होगा, लंबी यात्राएं जो है रद्द हो जाएंगी, बैठे बैठाए काम बन जाएंगे। विद्यार्थियों को अपने दोस्त यारों से मदद मिलेगी, ग्रुप स्टडी से आप आगे बढ़ेंगे, योजना बनाकर काम करेंगे और आगे बढ़ते चले जाएंगे। हाँ, कोई बिना सोचे समझे खर्चा मत करिएगा, किसी की कही सुनी बातों में आकर इन्वेस्ट मत करिएगा। जब तक आप खुद पक्की तरीके से विचार न बना लें तब तक किसी की बातों पर यकीन मत करिएगा। 22 September की बात करें तो आज का दिन निवेश करने के लिए शुभ है। मुश्किल घड़ी में आज का किया हुआ निवेश काम आएगा। आपकी वाणी मधुर रहेगी, लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे। कुछ लोग आपके घर मेहमान बनकर आ सकते हैं, आप उनका स्वागत करें, उनका आशीर्वाद लें। मेहमानों के स्वागत से और उनके आशीर्वाद से आपके काम बनते चले जाएंगे। आपके परिश्रम का सही रिजल्ट आपको मिलेगा। और कहते हैं ना, जो मेहमान आते हैं वो भगवान होते हैं, तो समझ लीजिए भगवान मेहमान के रूप में आकर आपको आशीर्वाद देकर आपकी सफलता के रास्ते खोल देंगे। स्वास्थ्य भी बढ़िया रहेगा। 23 September की बात की जाए तो आज आपका उत्साहवर्धन किया जाएगा। लोग आपको नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे, लोग आपसे शत्रुता करेंगे, शत्रु प्रबल रहेगा। आपका आत्मविश्वास में कुछ कमी आ सकती है। आप लोगों की कही सुनी बातों में आकर खुद पर और खुद के कामों पर शक कर सकते हैं। ऐसा मत करिएगा, आप सही कर रहे हैं, सही करते जाइए। कोई कहता है तो कहता रहे, किसी के कहने से, किसी के कुछ भी कहने से आपको ना काम शुरू करना है ना बंद करना है, बल्कि अपनी सूझबूझ का इस्तेमाल करना है। जीवन साथी आपसे नाराज हो सकता है क्योंकि आप उनकी बात नहीं सुनेंगे। जब आप घर वालों की बात नहीं सुनेंगे, बाहर वालों की बात सुनेंगे तो पछताएंगे। अपनी गतिविधियों में आप व्यस्त रहेंगे, कभी इधर तो कभी उधर। बच्चों की पढ़ाई लिखाई भी ठीक नहीं रहेगी। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा लेकिन परिणाम अच्छे नहीं आएंगे क्योंकि आप भ्रमित हो जाएंगे, गलत फहमियों का शिकार हो जाएंगे। आज थोड़ा संभल कर रहिएगा। 23 तारीख को, 24 तारीख की बात करें तो थोड़े खर्चे बढ़ेंगे, लेकिन खर्चे जब तक होंगे नहीं तब तक काम भी आगे नहीं चलता है। तो खर्चे होंगे तो काम आगे बढ़ेगा, व्यापार आगे बढ़ेगा। छोटे मोटे भाई नुकसान होंगे लेकिन छोटे मोटे नुकसानों से घबराना नहीं, आगे बढ़ना है। शत्रु आपको परेशान करेगा, लोग आपको परेशान करेंगे, घबराना नहीं है। आपके जीवन साथी आपकी मदद करेगा, जीवन साथी आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा है या खड़ी है। आप स्वयं पर नियंत्रण रखें, स्वयं की बातों पर नियंत्रण रखें, किसी से उल्टा सीधा ना बोलें, व्यर्थ के वाद विवाद से बचें। आपका घर का वातावरण अच्छा रहेगा, सब लोग आपको सपोर्ट करेंगे। दिन अच्छा है, स्वास्थ्य पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। टेंशन की वजह से 23 और 24 तारीख थोड़ा टेंशन में बीतेगा, जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है या लो हो सकता है। दवाई वगैरह खाते रहिएगा। शुगर के मरीज हैं तो ध्यान रखिएगा। 25 तारीख को सब ठीक हो जाएगा, आपको दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। 25 तारीख को आपको पता चल जाएगा कि कौन सच्चा है, कौन झूठा है, कौन अपना है, कौन पराया है। बच्चों की पढ़ाई लिखाई अच्छी चलेगी। व्यापारियों के अंदर फिर से पुनः आत्मविश्वास वापस आ जाएगा। शत्रु को मुंह तोड़ जवाब देंगे, आगे बढ़ेंगे और जो दो दिन में घाटा किया था उसको पूरा करेंगे। नौकरी व्यापार में अधिकारी आपसे संतुष्ट रहेंगे, दोस्त यार आपकी मदद करेंगे, काम आगे बढ़ता चला जाएगा। यारी दोस्ती रिश्तेदारी में आप नंबर वन रहेंगे।
शादी की अगर उम्र है तो शादी के प्रस्ताव प्राप्त हो सकते हैं, जीवन साथी से रिश्ते मधुर रहेंगे। सभी का आप शुक्रिया अदा करेंगे इस पूरे सप्ताह में। जब भी आप डगमगाएंगे तो आपका परिवार आपके अपने आप के साथ होंगे। तो कुल मिलाकर ये सप्ताह आपके लिए बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट लेकर आ रहा है। आपको तनिक भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। आपके लिए लगभग पचहत्तर प्रतिशत, सेवेंटी फाइव परसेंट शुभ परिणाम है और 5 नंबर आपके लिए लकी रहेगा। एंजॉय करिए, खुश रहिए, मौज मस्ती बनाइए, सभी कुछ आपके पक्ष में हो सकता है। अगर आपकी जन्म कुंडली में ग्रह सितारे मजबूत हैं तो ये सप्ताह बहुत ही शानदार है और आप जानते हैं वो उपाय जिससे हम इस सप्ताह को और भी बेहतर बना सकते हैं। तो आपने जाना अपनी राशि का हाल, ये 7 दिन किस प्रकार से आपके लिए बेहतर हो सकते हैं, किस प्रकार से सावधानी रखनी होगी। अब बात करते हैं उपायों की। देखिए, पितृपक्ष चल रहा है। पितृपक्ष में अपने पितरों का तर्पण करना, श्राद्ध कर्म करना सबसे बड़ा कर्म है, ताकि पितरों का और ईश्वर का आशीर्वाद मिल सके। 25 तारीख को सर्वपितृ अमावस्या है। अपने ज्ञात अज्ञात पूर्वजों का, जिनके बारे में आपको जानकारी नहीं है कि उनकी मृत्यु कब हुई थी, लेकिन उनके नाम याद हैं, रिश्ते याद हैं, तो उनका श्राद्ध करके उनका आशीर्वाद प्राप्त किया जा सकता है। इन दिनों में 25 तारीख तक आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें या श्री हरि नारायण या राधे राधे भी कह सकते हैं, क्योंकि भगवान विष्णु की उपासना आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी, आप सभी राशि वालों के लिए, क्योंकि ये पितृपक्ष का समय है और इस समय में अपने पूर्वजों का आशीर्वाद और भगवान विष्णु का आशीर्वाद लेने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। आप मंदिर या किसी भी धर्म स्थान पर जाकर दान पुण्य भी जरूर करिएगा, ब्राह्मण को दान करिएगा, कम करिएगा ज्यादा करिएगा, ये आपकी मर्जी है, लेकिन मैं आपसे कहूंगा कुछ ना कुछ दान अपने पितरों के नाम पर जरूर करिएगा। इससे उनको भी अच्छा लगेगा और उनको जब अच्छा लगेगा तो आपको आशीर्वाद देंगे और उनके आशीर्वाद से आपको धन दौलत सुख सुविधाएं, संतान सुख, शादी का सुख और छोटे बड़े सुख मिल जाएंगे। तो ये जरूर करिएगा। अगर आपकी भी कोई समस्या है, कोई परेशानी है, तो दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। अपनी जन्म कुंडली की जांच मुझसे कराने के लिए अपनी अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं, ताकि आप भी अपने भ-, अपने आने वाले भविष्य को समझ सकें और सही उपाय करके तरक्की पा सकें। हरिओम, नमस्कार।